नमस्कार दोस्तों, अगर आपका भी बैंक में अकाउंट है तो आपके मन में भी एक छोटा सा डाउट हो सकता है। अब डाउट ये है कि मान लीजिए आपका जो बैंक में अकाउंट है और आपने जो पहले signature किया था और अभी आप अपने बैंक अकाउंट का signature change कराना चाहते हो, तो signature change कराने के लिए सिंपल सी प्रोसेस है। आपको ही अपनी होम ब्रांच जाना है और वहाँ पर एक फॉर्म फिलअप करना है और फॉर्म फिलअप में आपको पूरी डिटेल्स फिल करनी है अकाउंट से रिलेटेड और एक न्यू signature उसमें कर देना है जो signature आप अभी रखना चाहते हो। और उस फॉर्म के साथ में आपको अपना pan card और आधार कार्ड की एक एक जेरोक्स कॉपी लगा देना है और सिंपल सबमिट कर देना है और आपका जो signature हो उसी दिन चेंज हो जाएगा और आपके मोबाइल में मैसेज भी आ जाएगा। तो ये तो रही signature change की प्रोसेस सिंपल सी। लेकिन आपके मन में एक छोटा सा डाउट ये हो सकता है कि हम जो यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स उस फॉर्म के साथ में सबमिट कर रहे हैं, जैसे कि आपका pan card हो गया, आधार कार्ड हो गया, तो क्या इस पे जो signature है वही signature same to same हम वहीं पर अपने बैंक के अकाउंट के साथ में करना पड़ेगा उस फॉर्म में, तभी बैंक वाला एक्सेप्ट करेगा? तो जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हालांकि आपका जो आधार कार्ड है उस पर तो signature नहीं होता है। रही बात pan card की, तो pan card में तो यहाँ पर signature होते हैं, तो आपको यहाँ पर टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इसमें signature आपके pan card में अलग हो सकता है और आपने जो वहाँ पर signature किया है अपने अकाउंट के साथ में आप जो रखना चाहते हो वो अलग हो सकता है। कोई भी हो सकता है जो आपको सही लगता है। इसमें आपकी जो एप्लीकेशन है एक्सेप्ट कर लेगा, यहाँ पर रिजेक्ट नहीं करेगा और आपके जो बैंक में signature है वो चेंज हो जाएगा। और अगर आपके मन में अभी भी किसी प्रकार का कोई क्वेश्चन है, मन में कोई डाउट है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हो, या फिर आप मुझे अपना क्वेश्चन Instagram में भी सेंड कर सकते हो। Instagram का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।